नमस्कार। तो मध्य प्रदेश की भी काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, रजिस्ट्रेशन। और ये आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट का home page D M E dot M P online dot G O V dot in. और इसमें बहुत सारे नोटिफिकेशन इकट्ठे आए थे। इस लिंक को हमें क्लिक करना अगर हम MBBS की बात कर रहे हैं एज ए स्टेप वन। और इसके बाद यहाँ से आपकी प्रोसेस स्टार्ट होती है और यहाँ पर इन्होंने सारी इंस्ट्रक्शंस लिखी होती हैं। जो भी आपके लिए काम की इंस्ट्रक्शंस है वो मैंने अलग से निकाल रखी हैं, तो हम सीधा एक्शन ले सकते हैं। और ये मध्य प्रदेश ही ऐसा है जिसने बहुत सुंदर आपको दे रखा है कि फॉर्म कैसे भरना है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो कहो तो पहले ये देख लेते हैं, जैसे हमने यहाँ देखा था कैंडिडेट कॉर्नर में क्रिएट प्रोफाइल, यही इन्होंने आपको यहाँ बताया है। बहुत सिंपल तरीके से आप प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें आप आपने ये क्लिक करा बटन जैसा उन्होंने आपको बताया है, मतलब बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने समझाया है। आप क्रिएट प्रोफाइल को क्लिक करेंगे, आपसे ज़्यादा नहीं सिर्फ दो चीज़ें पूछी जाएंगी, नीट का आपका रोल नंबर और सीक्रेट की। सीक्रेट की बनाने का तरीका ये है कि आप ईयर डेट ऑफ बर्थ को उल्टा में लिखेंगे चारों साल, जैसे किसी का बर्थडे अगर तीन मार्च दो हज़ार तीन है तो दो हज़ार तीन जीरो तीन जीरो तीन। और इन्होंने चूँकि बारह वो आठ और चार बारह डेट का सीक्रेट की बनाया तो सब पहले जीरो लगाएंगे, क्योंकि चार डेट में तो नंबर हो नहीं सकते हैं। तो लेट से आपके पाँच सौ अठारह नंबर है तो फिर जीरो पाँच सौ अठारह, जिसके अठारह नंबर ये सिर्फ तो जीरो जीरो अठारह लिखेगा, राइट। तो उसके हिसाब से आपकी ये बारह डिजिट की सीक्रेट की बन जाएगी। इसको आप करेंगे, आप कैप्चा करेंगे, आपका पहला स्टेज पे काम खत्म। जैसे ही आपने बटन दबाया आपको सारी डिटेल मिलेंगी। इन डिटेल्स में आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाला, आपसे अलग से ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर भी पूछा जाएगा, ईमेल आईडी सेम डालेंगे आप। छह तरह की फ़ोटो आईडी इसमें मांग रहे हैं वो, वोटर आईडी कार्ड भी था, ड्राइविंग लाइसेंस भी था, पासपोर्ट भी था। स्पेशली बोला था आधार नहीं डालना इसमें, वेरी फ्रैंकली जो इस समय यहाँ पर जो ड्रॉप डाउन रहेगा ना, तो फिर जो भी आपका वो नंबर है वो आप डाल सकते हो। और अगर आधार नहीं था तो एक अदर्स के अंदर ट्वेल्थ की मार्कशीट भी डाल सकते हैं हम, और ट्वेल्थ का रोल नंबर डाल सकते हैं। आपका एड्रेस आ जाएगा, कैंसिल चेक की डिटेल आएगी। स्पेशल उन्होंने मेंशन करा है कि अगर बच्चा है पंद्रह अठारह साल से छोटा, माइनर का मत डालिएगा। The account should not be saving account for minors, इस बात का ध्यान रखिएगा। Account should be K Y C compliant, बहुत बेसिक चीज़ें हैं, पर ये ध्यान रखना है आपको। आप जैसे ही करेंगे आपको एक ओ टी पी आ जाएगा, आप ओ टी पी यहाँ पर डालेंगे। आपसे ये भी कहेगा कि एक नया पासवर्ड चुन लीजिए जिसकी कंडीशंस वही जो नॉर्मल चलता है, एट कैरेक्टर, एक कैपिटल, एक स्मॉल, एक अल्फा न्यूमेरिक, और आपने <laughs> पासवर्ड बना लिया।
ये बना लिया, आपका स्टेप वन ख़त्म, आपकी रजिस्ट्रेशन हो गई है, पासवर्ड आपके पास आ ही चुका है। आपका जो यूज़र आईडी है वो आपका नीट रोल नंबर ही रहता है, इसमें अलग से यूज़र आईडी आपको नहीं मिलेगा, राइट। उसके बाद आएगा रजिस्ट्रेशन करना स्टार्ट करना। अभी तो हमें यही करना है काम, चॉइस फिलिंग का स्टेप तो अभी शुरू भी नहीं हुआ और मध्य प्रदेश ने भी ये भी नहीं बताया कि कब तक चालू है। तो ये बोला है कि 22 तारीख से स्टार्ट हो गई है, लेकिन ये नहीं बताया कब तक है। बट जो मेरा स्टाइल रहता है, जितनी जल्दी कर लीजिए उतना अच्छा, और बहुत सिंपल है, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात है ही नहीं। सिर्फ ग्यारह सौ रुपये ले रहे हैं। अब जो खास बात है, मैंने कहा कि बहुत आसान थे, सारी डिटेल आप भर दोगे, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए मध्य प्रदेश का, वैसे पूछ रहे यस नो, अगर आप नहीं हैं मध्य प्रदेश के तो आप नो भी कर सकते हैं। मध्य प्रदेश राउंड टू में ओपन होता है बाहर वालों के लिए, और फिर से वही लॉजिक रहता है कि पहले मध्य प्रदेश के बच्चों को सीट दी जाएगी, चाहे उसके 200 नंबर हैं, आपके साढ़े पाँच सौ नंबर हैं, एक भी बच्चा नहीं मिलेगा तो आपको सीट मिलेगी। लेकिन मध्य प्रदेश शायद इंडिया का सबसे अनोखा स्टेट है जिसमें बाहर वाले को एक भी सीट नहीं मिलती है, मार्क माई वर्ड. तो it is a practically a close state, मतलब कि जैसे गुजरात, उड़ीसा और पंजाब ऑफिशियली क्लोज्ड हैं, मध्य प्रदेश प्रैक्टिकली क्लोज्ड है, जबकि राउंड टू में ओपन बोलते हैं। जबकि राजस्थान में भी मैंने कहा ना कि दो चार सीटें मिल जाती हैं, लेकिन ये प्रैक्टिकली क्लोज्ड है, ऑफिशियली चाहे ना हो। और इसकी खास वजह है, मैं आपको बताऊँ, मध्य प्रदेश में एक और चमत्कार है कि 560 नंबर पे अगर सरकारी सीट मिल जाती है जनरल कैटेगरी के बच्चे को as per the last year data, तो प्राइवेट की कट ऑफ भी 460 पे ख़त्म हो जाती है। अब जब इतने सारे कॉलेज हैं, तेईस कॉलेज हैं, तो कभी कभार हैरानी होती है कि क्या चक्कर है कि सारे के सारे सीटें 460 नंबर पे क्यों ख़त्म हो जाती हैं। तो आपको जानते हैं कि मध्य प्रदेश में एक प्रधान मुख्यमंत्री मेधावी योजना चलती है, जिसमें अगर आपके पेरेंट्स की एनुअल इनकम छः लाख रुपए साल से कम है तो आपकी सारी फीस सरकार पे करती है। जी हाँ, और यही सबसे बड़ा मुद्दा हो जाता है, क्योंकि फिर आप हर बच्चा फीस अफोर्ड कर सकता है जो मध्य प्रदेश में रहता है। तो अगर आप मध्य प्रदेश डोमिसाइल के हैं तो 450 पे भी आपको सीट मिलना प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, चाहे आप फीस देने को तैयार हैं। समझिए बात को, क्योंकि जो मुफ्त वाले हैं आपसे ऊपर जो थे वो सारी सीटें ले जाएंगे, क्योंकि ये जो मुख्यमंत्री मेधावी योजना है तो साढ़े चार सौ नंबर से कम अगर जनरल कैटेगरी में आपके हैं तो आपको सीट मिल ही नहीं सकती है मध्य प्रदेश में। Of course S C S Ts के चूँकि नंबर ही कम होते हैं तो उनकी कट ऑफ नीचे चली जाती है, लेकिन fees is not an all an issue in Madhya Pradesh. और आपको पता ही है हिंदुस्तान में अक्सर लोगों की I T R कमी होती है, तो बहुत आराम से तकरीबन काफ़ी बच्चे मुख्यमंत्री मेधावी योजना में आ ही जाते हैं। तो ये एक यूनिक चीज़ है मध्य प्रदेश के बारे में, जो शायद भी पंजाब में तो फीस ही कम है, इसलिए कोई लोग छोड़ते नहीं है।
अगर मैं प्राइवेट कॉलेज की बात करूँ, उड़ीसा की भी दोनों कॉलेज की फ़ीस कम है, लेकिन मध्य प्रदेश में इतने सारे कॉलेज हैं, लेकिन बिकॉज़ ऑफ दिस मुख्यमंत्री मेधावी योजना, बाहर वाले को सीट मिलना बहुत मुश्किल है। जब हम सारी डिटेल भर रहे थे, आपको ध्यान रखना होगा कि इन्होंने एक चीज़ और पूछी, आप एक एफिडेविट डालना है कि मैं मध्य प्रदेश के अलावा किसी और का डोमिसाइल इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो वो जो एफिडेविट है वो ये है परफॉर्मा नंबर सात, चौदह पेज का एक पीडीएफ फाइल है, जो कि मैंने कहा था ना कि इसमें बहुत सारे वो हैं, उसमें से एक, एक ये फाइल भी आपको मिल जाएगी जब आप इसको खोलेंगे। तो इसमें ये फाइल थी कि आपको ये वाला तो इसमें सबको बनाना है परफॉर्मा, जो मध्य प्रदेश डोमिसाइल के लोग हैं। मैं रिपीट करूंगा, अगर मध्य प्रदेश डोमिसाइल के नहीं है और एनआरआई भी नहीं है तो बिल्कुल फ़ायदा नहीं है <laughs> इस फॉर्म को भरने का, बिल्कुल भी नहीं, ज़ीरो चांस है। तो ये परफॉर्मा लेकिन मध्य प्रदेश वालों को भरना है, उन्होंने अपना एफिडेविट करवाया है, जैसे पंजाब ने करवाया था कि मैं एक डिक्लेरेशन दे रहा हूँ कि मैं किसी और का डोमिसाइल या स्टेट कोटा इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। ये हमें अपलोड भी करना है जो ये एफिडेविट था, तो ये बनवा लीजिए, वरना फिर आपकी काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन का काम फिलहाल रुक जाता है। सब कुछ हो जाता है, आप सेव कर लेंगे, सारी डिटेल्स आपके सामने आपको दिखाई दे जाएंगी जो जो आपने डाला था, और सिर्फ इलेवन हंड्रेड रुपीज़ की पेमेंट करनी है फ़िलहाल, और वो पेमेंट करके आपका रजिस्ट्रेशन फ़िलहाल क्लोज हो जाएगा। तो ये हो गया रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, और उसके बाद ये ग्रीन हो जाएगा, और जैसा ही कह रहे हैं कि फिर चॉइस फिलिंग धीरे धीरे आएगी। और हम सभी जानते हैं जो टाइमलाइन चल रही है, शायद ये सभी लोग छः जनवरी का वेट कर रहे हैं, अब चौबीस दिसंबर हो ही गया है। तो जितने बड़े स्टेट्स हैं जिन्होंने देखिए फॉर्म भरवा भी लिया था, पंजाब, हिमाचल, मैं उनकी बात करूँ जो ख़त्म भी हो गए, गुजरात, राजस्थान, एमपी, कर्नाटका, तमिलनाडु अभी चल रहा है, कर्नाटका में वो प्रॉब्लम चलती जा रही है। उसके अलावा महाराष्ट्र का भी स्टार्ट नहीं हुआ, छत्तीसगढ़ का स्टार्ट नहीं हुआ, हरियाणा यूपी अभी स्टार्ट नहीं हुआ, वेस्ट बंगाल अभी स्टार्ट नहीं हुआ। तो जिनका स्टार्ट हो भी गया था उन्होंने बीच में रोक दिया। उड़ीसा का एक बार नोटिफिकेशन आया था कि हम स्टार्ट करेंगे, फिर उन्होंने रोक दिया था फॉर इनडेफिनिट टाइम। छोटे छोटे ज़रूर असम अरुणाचल ने कर लिए हैं, तो तब तक लगता है कुछ नहीं होगा। और इसमें कुछ खास नहीं था, ये जो चार पेज का था। इम्पोर्टेंट बात जो सबसे इंटरेस्टिंग है वो इन्होंने फैक्ट दिए हैं तीस, और उसमें बहुत क्लियर है कि मध्य प्रदेश में राउंड वन फ्री एग्जिट नहीं है। जी हाँ, आप उन्हीं डॉक्यूमेंट में से एक आपको मिलेगा फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, और आप ये जरूर देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, ये मैंने आपके लिए स्पेशली निकाला है कि आपको सीट मिल गई और आपने वो सीट नहीं ली, तो आप counseling से डिबार हो जाएंगे। तो ये मध्य प्रदेश के बच्चों को इस बात का ध्यान रखना है कि चॉइस फिलिंग करते समय ध्यान रखना है, अगर आपने गवर्नमेंट के नीचे प्राइवेट डाल दिया, चाहे वो आपका चॉइस का कॉलेज नहीं है, आप ले ना ले, सिक्योरिटी डिपॉजिट फॉरफिट करें ना करें, आप फ्यूचर की counseling के लिए पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाएंगे। सो ये क्वेश्चन नंबर पाँच सबसे इंपॉर्टेंट था। उसके अलावा तो फिर से वही नॉर्मल तरीका है कि आपको सीट मिल गई तो आप आगे जा सकते हैं। मध्य प्रदेश में सेकंड राउंड से मॉप अप राउंड के लिए भी इन्होंने विकल्प दिया है, ये क्वेश्चन नंबर दस है। तो आपने द्वितीय चरण की counseling में प्रवेश ले लिया है तो भी आप मॉप अप में भी अपग्रेड कर सकते हैं। अक्सर ऐसा होता नहीं है, बट ये आपको सेकेंड राउंड से मॉप अप के लिए भी अपडेट कर रहा है। और ऑफकोर्स हम जानते ही हैं कि अगर आपको अपग्रेड नहीं मिलता है तो फिर आपको जो लास्ट सीट है उसी पे रहना पड़ेगा। और इन्होंने ये भी बोला है कि आप त्याग पत्र दे सकते हैं अगर आपको कोई सीट मिली है अगले राउंड से दो दिन पहले, तो फिर आपके साथ कुछ पेनल्टी नहीं लगेगी, लेकिन डेफिनेटली आप counseling प्रोसेस के बाहर हो जाएंगे। तो ये उनके लिए है कि आपका मध्य प्रदेश में सीट आ गई है सरकारी और ऑल इंडिया कोटा में बाहर कहीं सीट आ गई है, तो आप त्याग पत्र देखिए जा सकते हैं। ऑफ कोर्स आप मध्य प्रदेश की counseling में आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। सो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ें थी। तो ये इसको आप बड़े गौर से ज़रूर पढ़िएगा, ये शुद्ध हिंदी में है तो आपको शायद समय लगेगा, लेकिन बहुत अच्छे हैं। जैसा मैंने कहा सबसे इम्पोर्टेंट जो बात ये थी वो ये था कि फ्री एग्जिट नहीं है। और उससे भी ज़्यादा बात यह है कि अगर आपको सीट आवंटित हो गई और आपने नहीं ली तो आप counseling प्रोसेस के बाहर हो गए। सो बाकी सारी चीज़ें तकरीबन बहुत नॉर्मल है जो चलता है कि अपग्रेडेशन की व्यवस्था है, राउंड वन में आप राउंड टू के लिए अपग्रेड मांग मांग सकते हैं। मैं वही चेक कर रहा था कि राउंड टू में से लेके मॉपअप भी अपग्रेड है। अगर मैं ध्यान से आपके लिए देखूं, मैंने ढूंढा तो था, आ, हम जानते हैं कि अपग्रेड नहीं मिलता तो आपकी लास्ट सीट है ही। ये देखिए, तो आप द्वितीय चरण के बाद मॉपअप तक भी आप अपग्रेड मांग सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर नहीं मिलता तो आपकी पुरानी सीट है। ये तो कॉमन सेंस होती है, मैं हमेशा लोगों को समझाता हूँ कि यही तो अपग्रेड का मतलब है। और आपको अपग्रेड मिल गया तो दैट मीन्स कि आपकी सीट किसी और को दे दी गई है, राइट। तो उस केस में आपके पास आपकी नई सीट है। तो बस सबसे इंपॉर्टेंट जो इस मध्य प्रदेश के बच्चों के लिए है वो है प्रश्न नंबर पाँच कि भाई फर्स्ट राउंड में कुछ भी सीट मिल गई हम उसको फिर छोड़ नहीं सकते। तो बहुत सोच समझ के फॉर्म भरिएगा। जो ये अपने जैसे मैंने कहा चार सौ पचास के नीचे तो चांस ही नहीं है सीट मिलने का, चार सौ तीस पकड़ लेते हैं अपन। लेकिन हाँ, अगर आप वही पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ नब्बे वाले हैं, पाँच सौ साठ वाले हैं, तो इनका मतलब ये है कि अगर आपको प्राइवेट कॉलेज में भी सीट मिल गई, क्योंकि लोग ये सोचते हैं कि मेधावी छात्र के चक्कर में कि <laughs> देखिए मध्य प्रदेश के लोग बिंदास सरकारी के नीचे प्राइवेट डालते हैं, जिनकी भी वो जो मुख्यमंत्री मेधावी में आ रहे हैं। तो उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आप सोच समझ के चॉइस फिलिंग कीजिएगा राउंड वन में। तो अगर आपको कॉलेज मिल गया जो वैसे नहीं जाना चाहते थे और आप वेट करना चाहते थे कि शायद अगले राउंड में आपको बेटर कॉलेज मिल जाए, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, तो मैं बार बार रिपीट करूँ, मध्य प्रदेश में अगर आपकी इनकम छः लाख से कम है तो फ़र्क ही नहीं पड़ता सरकारी और प्राइवेट में, सारी फीस सरकार भरती है। बट फिर भी तो ये इस पेज का आप ध्यान रखिएगा। बाकी तो नॉर्मल देखिए वही जो हम बार बार कहते हैं, भाई इन्होंने बल्कि फ्लो चार्ट गलत बनाया है, क्योंकि फैक में उन्होंने कुछ और दिया था। Round one seat allocated yes में इन्होंने ये लिखा है कि भाई बंदे ने सीट ले ही ली है, इन्होंने वो नहीं ऑप्शन दिया है कि आपको सीट मिली और आपने सीट नहीं ली, उस केस में क्या होगा। और जो कि उन्होंने फैक में लिखा है कि उस केस में आपको बाहर कर दिया जाएगा। ये फ्लो चार्ट जिसने बनाया है, या तो फ्लो चार्ट ठीक है या वो फैक है, इसका क्वेश्चन नंबर पाँच ठीक है। तो इनमें से एक पे हमें ध्यान देना है। ये मैंने आपको बता दिया, ये मैंने आपको बता दिया। सो धन्यवाद। आई होप कि ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। थैंक यू. एंड फिर से वंस अगेन, अगर आप हमारी पेड काउंसलिंग सर्विस लेना चाहते हैं, आप मध्य प्रदेश के हैं, बाहर के हैं, और मैं रिपीट कर रहा हूँ कि मध्य प्रदेश में अगर आप 400 से कम नंबर पे हैं, जनरल कैटेगरी खासकर, सिमिलरली आप बाकी कैटेगरीज वाले भी अपना अपना चेक कर सकते हैं, आपको सीट मिलने का चांस बिल्कुल नहीं है मध्य प्रदेश में, गवर्नमेंट या प्राइवेट। सो आपको दूसरे विकल्प देखना अति अनिवार्य है। अगर आप मध्य प्रदेश के खासकर रेजिडेंट हैं तो you should make up your mind कि मध्य प्रदेश के बाहर जाके आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। किसी अच्छे काउंसलर की सलाह लीजिए, किसी अच्छे काउंसलर का सपोर्ट लीजिए। जैसा मैंने कहा, अभी सिर्फ पंजाब ही ख़त्म हुआ है, गुजरात दोनों क्लोज स्टेट थे, हिमाचल में एक ही प्राइवेट कॉलेज था, तो अभी भी राजस्थान, मध्य प्रदेश ओपन है। इंडिया के सबसे अच्छे ओपन स्टेट हरियाणा, उत्तराखंड, यूपी अभी स्टार्ट होने हैं, ऑल इंडिया अभी स्टार्ट होना है, छत्तीसगढ़ अभी स्टार्ट होना है। तो फील फ्री, अभी भी हमारे पास कुछ सीट्स बाकी हैं पेड काउंसलिंग के लिए, जो हम पूरा पैकेज लेते हैं। आप हमारे टोल फ्री नंबर पे कॉल कर सकते हैं। मैं बार बार रिपीट करता हूँ, मुझसे बात करने के लिए आपको एक नॉमिनल अमाउंट देना होता है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का पंद्रह मिनट के लिए। लंबी बात करना चाहते हैं तो five thousand rupees for one hour, जिसमें हम आपके नीट मार्क्स को देखकर आपकी एक स्ट्रेटजी बना देते हैं कि आपको कहाँ कहाँ अप्लाई करना चाहिए और किस बजट की आपको सीट मिल सकती है। उसके बाद आप चाहते हैं कि हम आपके लिए सारी प्रोसेस ओन करें, तो जितने आपके मार्क्स हैं, जो भी आप चाहते हैं, उसके हिसाब से आपके चार्जेस फाइनल किया जाता है। There is no standard charge, क्योंकि हम सब हम सभी से देखिए किसी के 500 नंबर हैं उसको हरियाणा ही चाहिए, तो उससे हम बहुत नॉमिनल चार्ज करते हैं, बिकॉज हमें मालूम है कि उसको सीट हरियाणा में मिल ही जाएगी। लेकिन कोई लोग चार स्टेट को अगर देखना चाहते हैं जिसके खासकर नंबर कम है, तो उसके हिसाब से चार्जेस डिफाइन होते हैं। सो धन्यवाद, हैव अ नाइस डे।